हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से welcome है। और आज है जनवरी की इकतीस तारीख। दोस्तों मैंने आज अपने गार्डन में कुछ ज़रूरी काम किए हैं जो अभी स्प्रिंग सीज़न आने वाला है, कल से फ़रवरी का महीना शुरू हो जाएगा। सभी पौधे बहुत अच्छे से फूल देंगे और कुछ रीपॉटिंग मेरी रहती थी, कुछ मेरे सैपलिंग्स थे। आपको मैं सभी प्लांट्स एक वन बाय वन दिखाऊंगा। ये दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हो मैंने ट्रेज ली थी, मैंने आपके साथ शेयर भी किया है जब मैं इनको लेकर आया था, या फिर क्ले पॉट्स इनको कह सकते हैं। ये मुझे सौ रुपये के हिसाब से मिले थे। एक्चुअली मैं सोच रहा था कि इसमें कोई पौधे लगाऊं पर मुझे पता नहीं चल रहा था। पर किसी हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया कि आप इनमें पेटूनिया लगाइए, बहुत अच्छे लगते हैं। तो मुझे वो सजेशन बहुत अच्छा लगा। तो इसलिए दोस्तों मेरे पास जो वैरायटीज़ थी पेटूनिया की वो भी इस बार बहुत ख़ास थी। मैंने दोस्तों लगाने के लिए क्या किया है, इसमें जो कंपोस्ट होती है वो सिर्फ मैंने दस परसेंट ली है, बीस परसेंट जो हमारे पास चावल के छिलके होते हैं वो मैंने लिए हैं, बाकी दोस्तों जो हमारे पास मिट्टी होती है वो लिया है। अभी दोस्तों जो आप ये पौधे देख रहे हो ये जो नॉर्मल पेटूनिया है उनसे थोड़े से अलग हैं, इनको वेव पेटूनिया बोला जाता है। अभी हालांकि थोड़ा आपको कम मिलेंगे ये जो प्लांट्स हैं नर्सरी से, पर कुछ कुछ जगह ये आसानी से मिल जाते हैं। ये दोस्तों जैसे ट्रेलिंग वैरायटी है, जैसे नीचे को ये ट्रेल कर जाते हैं, जैसे हम कोई भी बेल लगाते हैं, बेल के नीचे जाके बहुत सारे फूल आते हैं, वैसे ही ये भी एक पेटूनिया की ऐसी वैरायटी है। और जब इस पर फूल आएंगे दोस्तों तब मैं आपको दिखाऊंगा। अभी मैंने जो बीज हैं वो मिक्स में लगा दिए थे, कुछ नॉर्मल पेटूनियास भी थे, पर ये मुझे थोड़ा सा पत्तों से पहचान है तो ये हो सकते हैं, बाकी पता नहीं अभी जाके फूल जब देंगे ये तब पता चलेगा। तो मैंने इनको लगाया है। मिट्टी दोस्तों जो होती है हमेशा पेटूनिया के लिए ऐसी बनाएं जिसमें उसकी जड़ें अच्छे से जाएं। अगर आपने पेटूनिया का पौधा लगाया होगा आपको पता होगा इसकी जो जड़ें होती हैं वो बहुत ज़्यादा थिन रहती हैं, पतली होती हैं, जिसके कारण मिट्टी जो है उसमें आपको राइस हस्क भी ज़रूर मिलाना है और साथ में जो सैंडी सॉइल का इस्तेमाल करिएगा। तो ये दोस्तों जो मेरे पास ट्रे थी या क्ले पॉट है जो, ये मुझे सही लगा इसके लिए। आप देख सकते हो इसमें ये आसानी से स्प्रेडिंग कर जाएगा और जून जुलाई तक ये खिलता रहेगा। बाकी आगे जाके पता चलेगा, जितनी गर्मी होगी तब तक ये सर्वाइव करेगा। तो मैंने इसको लगा के रख दिया है। मिट्टी इसमें बहुत ज़्यादा लगी है क्योंकि जो पॉट है ये बड़ा था। इसको हम दोस्तों अच्छे से पानी दे देंगे। अगर आपके पास भी कुछ पेटूनिया के पौधे हैं, उनको असल में अगर आप ज़्यादा फूल लेना चाहते हो तो आप इसको ऐसे जो जो विड्थ जिसमें थोड़े से वाइड रहता है ऊपर से जो आपका पॉट है, जैसे ट्रेज होती हैं, तो आप इनमें लगा के देखें तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो मैंने ये दोनों को ट्रांसप्लांट किया था शाम के वक्त। अभी जाके इनके ऊपर मुझे कलियां भी दिखा दिखाई देने लग गई हैं। तो मैं एक बार तो इनको तोड़ दूंगा क्योंकि मुझे अभी ज़्यादा ग्रोथ चाहिए। जाके जब ये इकट्ठे फूल देंगे तब मैं इनके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फूल लूँगा और इसके ऊपर Fertiliser भी हम डाला करेंगे, जो मैं आपको साथ के साथ वीडियोज़ में बताऊँगा। और दोस्तों मैंने एक और जो मिट्टी तैयार की है कुछ पौधों के लिए। मैं दोस्तों जब नर्सरी गया था इस बार मैंने बहुत सारे डेलिया की पौध लगाई थी, पर क्या है टाइम कम मिलने की वजह से मैं इतने सारे पौधे तैयार नहीं कर पाया। तो मैंने सोचा कि जो पॉली बैग्स होते हैं जिनमें नर्सरी वाले तैयार करते हैं, जैसे ये वाले आप देख सकते हो, मैं इनमें लगा दूँ। नर्सरी वाले जो हमारे यहाँ पे हैं उन्होंने खुद ही कहा था कि आप इनमें लगा दीजिए, जो भी हो आपके फूल तो खिल ही जाएंगे। तो मैंने क्या किया, इसमें जो है मिट्टी में जो राइस हस्क मिला के वगैरह, तो जो मेरे पास ये कलकत्ता वाले डेलिया के पौध थी तो मैंने इसको पहले मिट्टी में लगा रखा था। अभी इसकी जड़ें अच्छे से बन गई हैं तो मैंने सोचा इनको मैं अभी ट्रांसप्लांट कर दूँगा। तो मैंने सभी जो प्लांट्स हैं इनमें ट्रांसप्लांट किए हैं। आप देख सकते हो जड़ें हैं जो बहुत अच्छे से डेलिया की तैयार हो गई हैं। इसका ये नहीं है ज़रूरी कि मुझे कि बहुत बड़े बड़े फूल चाहिए, सिर्फ ऐसे है कि ये जो पौधे पड़े हैं एक्स्ट्रा इनको कहीं ना कहीं हम लगा दें, जिसके साथ ये फूल दे दें या फिर इनके ट्यूबर्स बन जाएंगे जो हम नेक्स्ट ईयर लगा सकते हैं। तो इस वजह से तो मैं अराउंड पचास जो ये वाले ब्लैक पॉली बैग्स लेकर आया था, तो इन सभी में मैंने ये पौधे लगा दिए हैं। मिट्टी मैंने इनकी भी बहुत बढ़िया बना के रखी है, क्योंकि घर पे जो भी मेरे पास चीज़ें थी जैसे राइस हस्क हो गया, कोकोपीट होगी और जो सॉइल होगी, थोड़ी बहुत जो डी ए पी है वो भी आप डाल कर रख सकते हो मिट्टी में। और पाँच छः दिन मैंने मिट्टी ऐसे के ऐसे रखी है, उसके बाद इस्तेमाल में ली है। तो जो क्ले पॉट है दोस्तों, छोटे छोटे इसके थंब साइज़ के होते हैं, उनको तोड़ना ज़रूरी है या निकालना ज़रूरी है, नहीं तो आपके पौधे की ग्रोथ नहीं बनेगी। तो ऐसे ही करके आप देख सकते हो मैंने कितने सारे पौधे लगा रखे हैं। ग्रोथ थोड़ी सी इनकी अभी रुकी हुई है, पर आगे जाके देखेंगे इसको अभी Fertiliser वगैरह दे देंगे, जिसके साथ इनकी जो डेवलपमेंट है, ग्रोथ है, वो अच्छे तरीके से होती रहे। तो आप भी दोस्तों ऐसे छोटे छोटे पॉली बैग्स में लगा सकते हो, ज़रूरी नहीं है हर एक पौधा गमले में ही लगना चाहिए। और दोस्तों हमारा जो अगला पॉइंट है वो है डेड हेडिंग। ये दोस्तों मैं आपको हर एक जगह पे, हर एक वीडियो में बताता हूँ, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहती है जब भी हम कोई फूलों वाले पौधे लगाते हैं, क्योंकि आपको पता है जो फूलों वाले पौधे रहते हैं हमें यही उनका मेन मकसद होता है तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले, लिए जाएँ। तो इस वजह से दोस्तों अगर आप पुराने फूल तोड़ोगे जहाँ पे बीज बनने शुरू हो जाते हैं तभी नए फूल आएंगे। और अभी तो सीज़न भी ऐसा है, स्प्रिंग सीज़न आने वाला है जिसमें फूल बहुत ज़्यादा खिलेंगे, तो उनको एनर्जी देने के लिए जो फ्रेश फ्लावर्स होते हैं तो आपको पुराने जो फूल है तोड़ने पड़ेंगे। तो ऐसे ही दोस्तों मैं ये सभी जो हमारे फ्लावर्स हैं पुराने, इनको मैं तोड़ रहा हूँ। और साथ में जो भी आपके यहाँ पे घास फूस होती है या फिर जो हमारे वीड्स वगैरह उगते हैं इनको भी निकालते रहें। अभी थोड़ा सा मौसम में बदलाव होगा तो आप देखेंगे ये बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे, तो जो ये वीड वगैरह इनको निकालते रहें। जो भी आपके पास फूल होते हैं इनकी आप कंपोस्ट बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक बाल्टी लगाई है, इसमें सभी जो वेस्ट होता है मैं इसमें डालता हूँ। और दोस्तों हमारा अगला पॉइंट है वो है फर्टिलाइजिंग। आप देख सकते हो मेरे पास ये गेंदे के पौधे हैं, इनको मैंने लगाया तो बहुत पहले था, शायद ज़्यादा ठंड होने की वजह से, आपको पता है पंजाब साइड या नॉर्थ साइड जो दिसंबर और जनवरी की ठंड होती है वो बहुत ज़्यादा रहती है, जिसके कारण पौधों की ग्रोथ भी कहीं ना कहीं अफेक्ट हो जाती है। तो अभी ये थोड़े से छोटे रह गए हैं, तो मैं सोच रहा था इसमें डी ए पी और जो खाद वगैरह है वो डालूं। तो मैंने दोस्तों सबसे पहले क्या किया, जो इसकी मिट्टी है ऊपर वाली उसको थोड़ा सा हिला लिया है, क्योंकि अगर हम खाद डालेंगे तो जड़ों को जानी चाहिए।
ऊपर ऊपर भी हम डाल सकते हैं काफ़ी बार थोड़ी बहुत गुड़ाई करके, पर मैं आपको अच्छे से बता रहा हूँ। आप इसमें क्या कर सकते हो, एक मुट्ठी खाद डाल डाल दीजिए और साथ में जो छः से सात दाने या ज़्यादा से ज़्यादा दस दाने आप डाल सकते हो एक पौधे के लिए। जैसे मैंने दो पौधे लगाए हैं, थोड़े से हम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो इनको डालकर दोस्तों आपने ऊपर से कवर कर देना है। मैं दोस्तों हमेशा बीच में से खड्डा खोदता हूँ, जिसके साथ क्या होता है कि आसपास सभी पौधों को मिलता रहता है। जैसे दो पौधों की जड़ें हैं, जब इनको पानी लगेगा ये दोनों पौधे न्यूट्रिशन लेते जाएंगे और ये थोड़े से ज़्यादा अच्छे से फूल निकालेंगे और बुशी हो जाएंगे प्लांट्स। और यहाँ पे मैंने क्रेट, जो फ्रूट क्रेट होती है, उसमें मैंने ये अराउंड आठ पौधे लगाए हैं, जिनमें से चार जो पहले पौधे देख सकते हैं इनकी वैरायटी डिफरेंट है, ये लंबी हाइट वाले हैं और दूसरे चार छोटी हाइट वाले हैं। इस वजह से आपको हाइट का भी थोड़ा सा दिख रहा होगा। तो ऐसे ही दोस्तों मैंने सभी में गुड़ाई वगैरह करके जो खाद वगैरह डाल दी है कि स्प्रिंग सीज़न में हमें कोई ऐसा ना हो कि हमारे पौधे जो फूल छोटे दे दें या फूल खिले ही ना, तो इस वजह से ये सभी चीज़ें मैंने करी हैं। तो ऐसे ही दोस्तों अभी तो बहुत सारे फूल खिलेंगे हमारे गार्डन में और साथ के साथ आपको मैं वीडियो में भी शेयर करता जाऊंगा। सिर्फ आपको ये चीज़ करनी है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको साथ के साथ अपडेट्स मिलेंगे, आपको गार्डन में मैं सभी चीज़ें बताऊंगा जो जो मैं करता हूं। और फ़रवरी और मार्च दो ऐसे महीने होते हैं सभी गार्डनर्स के लिए जो भी विंटर के फूल लगाते हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा फूल देखने को मिलते हैं। ऐसे ही दोस्तों मेरे गार्डन में भी खिलेंगे, आपको साथ के साथ मैं वीडियोज़ में दिखाता जाऊँगा। Thank you for watching and please please do subscribe my YouTube channel.